हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब खुश होंगे। दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study supply में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे साधारण ब्याज निकालना। साधारण ब्याज निकालने का क्या सूत्र होता है, कैसे हम साधारण ब्याज निकालते हैं, सारी चीजें दोस्तों इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगी। तो वीडियो को पूरा देखना है दोस्तों, आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। अगर आप सीखना चाहते हैं साधारण ब्याज निकालना तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैंने उदाहरण लिया हुआ है, यदि मूलधन दिया है तीन हजार रुपये, दर दी है आठ परसेंट और समय दिया है दो परसेंट, तो हम साधारण ब्याज कैसे निकालते हैं। देखिए दोस्तों, मूलधन क्या हो गया, जो उधार ली गई राशि होती है, जैसे किसान साहूकार से जो राशि लेता है उस राशि को दोस्तों हम बोलते हैं मूलधन। ठीक है दोस्तों, उसके बाद दर आप जानते हो, जो साहूकार जितने परसेंट से वो उस पर चार्ज लगाता है उसको हम दर बोलते हैं। समय आप जानते हो कितने समय के लिए उधार लिया गया है। ठीक है, तो अब हम कैसे निकालेंगे साधारण ब्याज। दोस्तों मूलधन को आप लिख सकते हो P के बराबर में, ठीक है, तो तीन हजार दिया हुआ है। दर को हम आर से दर्शाते हैं तो कितना दिया है आठ परसेंट, समय को टी से दर्शाते हैं तो दो दिया है, ठीक है, दो वर्ष। अब साधारण ब्याज निकालने का सिंपल सा एक फॉर्मूला होता है दोस्तों, साधारण ब्याज आप में से काफी सारे लोगों को याद होगा, कमेंट में जरूर बताना। ठीक है, साधारण ब्याज का क्या होता है, मूलधन जिसको हम पी बोलते हैं, गुणा में दर जिसको हम आर बोलते हैं, गुणा में समय जिसको हम टी बोलते हैं, और बटे में दोस्तों हम लिखते हैं सौ। ठीक है, अब देखो मूलधन कितना दिया है हमारे पास, प्राइस जो है तीन हजार रुपये है, रेट कितनी है आठ है और समय है टू ईयर, बटे में सौ। कुछ नहीं करना होता दोस्तों, दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगे। ठीक है, हमारे पास क्या बचा, तीस गुणा आठ गुणा दो। देखो आठ दूनी दोस्तों कितना हो गया सोलह, तो सोलह का तीन में गुणा करेंगे, सोलह तिया अड़तालीस, और ये जीरो बचा चार सौ अस्सी रुपये जो है हमारा आंसर हो जाएगा। तो जो हमारा दो वर्ष का आठ परसेंट की दर से तीन हजार रुपये पर ब्याज बना वो कितना बना, चार सौ अस्सी रुपये। क्लियर, तो इस तरीके से दोस्तों हम निकाल सकते हैं साधारण ब्याज। अब क्वेश्चन कई तरीके से आ सकते हैं, जैसे यहाँ पर तीन हजार की जगह वो पांच हजार दे दे, दर आठ की जगह पांच दे दे, समय दो की जगह तीन दे दे, तो आपको बस यहाँ पर वैल्यू चेंज कर देनी है, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आप सीख गए होंगे कि साधारण ब्याज हम कैसे निकालते हैं। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और किस टॉपिक पर आप वीडियो चाहते हैं कमेंट में जरूर बताइए। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए।